नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का The Level 10 Studies में। आज हम डिस्कस करेंगे tehsil welfare officer का part-4, part first, part second and part third मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर चुकी हूँ, जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे तीनों की लिंक दिए गए हैं, आप वहां जाकर तीनों पार्ट्स देख सकते हैं। यह हम चौथा पार्ट डिस्कस कर रहे हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन इस चैनल के मिल जाए। चलिए देखते हैं पहला प्रश्न, Which of the following statement are correct about मुख्यमंत्री शहरी आजीविका गारंटी योजना ऑफ हिमाचल प्रदेश? निम्नलिखित में से कौन से कथन मुख्यमंत्री शहरी शहरी आजीविका गारंटी योजना के बारे में सही है? ये इंश्योर करेगी क्या security to urban household by providing a guarantee employment of 120 days in a financial year. Employment will be provided to eligible beneficiary within 15, uh, within 15 days of registration. The upper age limit for providing work shall be 62 years. यह वित्तीय वर्ष में 120 दिनों की गारंटीकृत रोजगार प्रदान करके शहरी परिवारों को आजीविका सुरक्षा सुनिश्चित करेगा। पंजीकरण के 15 दिनों के भीतर पात्र लाभार्थियों को रोजगार प्रदान किया जाएगा। काम प्रदान करने के लिए ऊपरी आयु सीमा 62 वर्ष होगी, जिसका सही उत्तर होना था हमारा ऑप्शन नंबर ए, थर्ड नहीं होना था ये हमारा 62 वर्ष, ये हमारा गलत है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न, Which of the following statement about Atal school Vardi Yojana of Himachal Pradesh is correct? जिसका हमारा सही आंसर था option number C, first and third. ये देख लेते हैं first and third. All the student class first to twelfth of state run schools get school uniform free in a year. And third option था, एम क्या है इसका, uniformity among student in a classroom by providing similar uniform to all irrespective of their economic status. आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, राज्य संचालित स्कूलों के पहली से 12वीं कक्षा के लिए सभी छात्रों को एक वर्ष में स्कूल वर्दी मुफ्त मिलती है। और तीसरा था, इस योजना का उद्देश्य कक्षाओं में छात्रों के बीच एकरूपता लाना है ताकि उनकी आर्थिक स्थिति के बावजूद सभी को सम्मान वर्दी प्रदान की जा सके। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न, Which of the following statement are correct about Himachal Pradesh about Himachal health care scheme? जिसका हमारा सही उत्तर था option number A, first and second. ये दोनों हमारे ठीक है। स्टेट गवर्नमेंट हमारी प्रोवाइड करती है cashless treatment of rupees 5 lakh per annum per family to maximum 5 member in a family, और all the registered family member will get treatment at pre defined package rates in all empanelled hospital. राज्य सरकार एक परिवार में अधिकतम 5 सदस्यों के प्रति परिवार प्रति वर्ष 5 लाख रुपए का कैशलेस उपचार प्रदान करती है और सभी पंजीकृत परिवार के सदस्यों को सभी अनुभव वाले अस्पतालों में पूर्व निर्धारित पैकेज दरों पर उप-, उपचार मिलेगा। यह दोनों ऑप्शन इसके सही थे। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न, Which of the following statement are correct about smart city mission? Smart city, uh, smart city mission के बारे में कौन सा कथन सही है? जिसका सही उत्तर होना था हमारा option number A, first and second. सरकार ग्रामीण क्षेत्रों के वरिष्ठ नागरिकों के लिए आवश्यक सुविधाओं के साथ हर विकास खंड में पार्क और उद्यान विकसित करेगी और पार्कों और उद्यानों को मनरेगा, स्वच्छ भारत मिशन और चौदहवें वित्त आयोग की अभिसरण के साथ न्यूनतम एक बीघा की समतल भूमि पर विकसित किया जाएगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। Which of the following statement are correct about एक बूटा बेटी के नाम स्कीम? जिसका सही उत्तर होना था हमारा option number A, first and second. यह हमारी scheme has been launch to sensitize people about the importance of daughter and forest conservation. और सेकंड था plant sapling along with the kit will be provided to parent on the birth of a girl child. ये दोनों ऑप्शन इसके सही है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। Which of the following statement are correct about PM Svanidhi scheme? जिसका सही उत्तर होना था हमारा option number A. This scheme was announced as a part of economic stimulus second under the Atmanirbhar Bharat Abhiyan और यह हमारी इम्प्लीमेंट की जा रही है since 1 June 2020 for providing affordable working capital loan to street vendor to resume their livelihood that have been adversely affected due to COVID nineteen lockdown. यह योजना आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत आर्थिक प्रोत्साहन के हिस्से के रूप में घोषित किया गया था और सड़क विक्रेताओं को सस्ती कार्यशील पूंजी ऋण प्रदान करने के लिए अपनी आजीविका को फिर से शुरू करने के लिए कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन के कारण प्रतिकूल रूप से प्रभावित हुए लोगों के लिए 1 जून 2020 से लागू किया गया था। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। Which of the following statement are correct about Atal tunnel? Atal tunnel के बारे में कौन सा कथन सही है? जिसका सही उत्तर होना था हमारा option number B, second and third. यह लद्दाख को सभी, सभी वर्ष की कनेक्टिविटी प्रदान करने की दिशा में पहला कदम है और यह देश के सशस्त्र बलों की एक रणनीतिक, रणनीतिक लाभ भी प्रदान करेगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। According to national education policy 2020, teacher will be able to teach lesson in mother tongue और regional language up to grade. राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार शिक्षक ग्रेड तक मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा में पाठ पढ़ाने में सक्षम होंगे। जिसका सही उत्तर था हमारा option number A, grade fifth. चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। Which of the following statement are correct about zoo infection? Zoo संक्रमण के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? जिसका सही उत्तर होना था हमारा यह सारे ही कथन सही है, क्योंकि it causes a serious bacterial leaf blight disease in rice और इसे हम बैक्टीरियल ब्लाइट भी कहते हैं और यह ग्राम नेगे-, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया भी होता है और it is cause by bacterium called zoo, zoo Xanthomonas oryzae oryzae, इसके कारण होता है ये।
इस बैक्टीरिया के कारण। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। Which of the following statement are correct about e way bill system? E way bill प्रणाली के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? जिसका सही उत्तर होना था हमारा ऑप्शन ए एंड बी। ये हमारे इलेक्ट्रॉनिक वे बिल है for movement of goods to be generated on the e way bill portal. और सेकेंड ऑप्शन भी इसका सही है, GST registered person can not transport good more than rupees fifty thousand without an e way bill. चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। Which of the following statement are correct about Rashtriya Kamdhenu Aayog? Rashtriya Kamdhenu Aayog के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? जिसका सही उत्तर होना था हमारा option number C. It aims to promote animal husbandry on modern and scientific means और it aims to preserve and improve breeds of cattle. इसका उद्देश्य आधुनिक और वैज्ञानिक साधनों पर पशुपालन को बढ़ावा देना है और इसका उद्देश्य मवेशियों की नस्लों का संरक्षण और सुधार करना है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। Which of the following statement are correct about Bharat net project? Bharat net project के बारे में कौन सा कथन सही है? जिसका सही उत्तर होना था हमारा ऑप्शन ए एंड बी। ये दोनों हमारी स्टेटमेंट सही है, जिसमें हमारे स्टेटमेंट्स में बताया गया है Hughes Communication India will connect 5000 village panchayat with satellite broadband under this project by March 2021। Panchayat are to be selected from the border and Naxal affected state as well as well as an island territories. चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। What is the main objective of Van Bandhu Kalyan Yojana? Van Bandhu Kalyan Yojana का मुख्य उद्देश्य क्या है? जिसका सही उत्तर था हमारा इंक्रीज फॉरेस्ट कवर। नहीं, इसका ये नहीं था, welfare of tribals, welfare of tribals के लिए था ये वन बंधु कल्याण योजना। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। The theme of World Habitat Day 2020, विश्व पर्यावास दिवस 2020 का विषय क्या है? जिसका सही उत्तर होना था हमारा option number D, housing for all a better urban future. चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। According to recent notification issued by Ministry of Law and Justice India, which country was declared as reciprocating territory? Bharat के कानून और न्याय मंत्रालय द्वारा हाल ही में जारी अधिसूचना के अनुसार किस देश को प्रत्यागामी राज्य घोषित किया गया है? जिसका सही उत्तर होना था हमारा यूनाइटेड अरब अमीरात। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। Which country assume presidency of the United Nation body convention on migratory species for the next three year? किस देश को अगले तीन वर्षों के लिए संयुक्त राष्ट्र निकाय कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीशीज की अध्यक्षा, अध्यक्षता मिली है? जिसका सही उत्तर होना था हमारा इंडिया। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। Which of the following statement are correct about Indian European Union flagship call? निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारत यूरोपीय संघ फ्लैगशिप कॉल के बारे में सही है? जिसका सही उत्तर होना था हमारा ऑप्शन नंबर सी। ये दोनों हमारे सही है, ये ऊर्जा क्षेत्र से जुड़ा हुआ है। और ऑप्शन नंबर बी, वह भारत स्मार्ट उपयोगिता सप्ताह 2020 में विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के सचिव और भारत में यूरोपीय संघ के राजदूत द्वारा संयुक्त रूप से घोषित किया गया था। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। Which of the following statement are correct about disaster resilient infrastructure?
आपदा रोधी अवसंरचना के बारे में कौन सा कथन सही है? जिसका हमारा सही उत्तर होना था ऑप्शन नंबर सी, ये दोनों कथन हमारे सही हैं। United Kingdom has recently confirm first co chair of the governing council governing council on CDRI. और गवर्निंग काउंसिल हमारी हाईएस्ट पॉलिसी मेकिंग बॉडी है सीडीआरआई की, और जो हमारा लेड किया जा रहा है इंडिया के द्वारा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। Which decade is named as the decade of healthy ageing as per the World Health Organization? विश्व संगठन, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार किस दशक को स्वस्थ आयु का दशक नाम दिया गया है? जिसका सही उत्तर होना था हमारा 2020 से 2030, ऑप्शन नंबर बी। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। Court of which country ordered the government to impose a ban on single use plastic? किस देश के न्यायालय ने सरकार को एकल उपयोग प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाने का आदेश दिया है? जिसका सही उत्तर था हमारा बांग्लादेश। यह सब क्वेश्चन हम आप लोगों के साथ CURRENT AFFAIRS में डिस्कस कर चुके हैं। आप लोग CURRENT AFFAIRS की वीडियोस देखा करें, वहाँ से आप लोगों का CURRENT AFFAIRS अच्छा हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। The Nobel Prize for physiology, physiology और medicine 2020 has been awarded to three scientist for the discovery of which virus? Physiology और मेडिसिन के लिए नोबेल पुरस्कार 2020 किस वायरस की खोज के लिए तीन वैज्ञानिकों को दिया गया है? जिसका सही आंसर है हमारा option number D, hepatitis C virus. चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। Two equal and opposite forces cancel each other, however action and reaction which are equal and opposite to each other do not cancel each other because. दो समान और विपरीत बल एक दूसरे को रद्द करते हैं, हालाँकि कार्रवाई और प्रतिक्रिया जो एक दूसरे के बराबर और विपरीत है एक दूसरे को रद्द नहीं करते हैं, क्योंकि जिसका सही उत्तर होना था हमारा they act on different bodies. चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। Scattering of a beam of light by a dispersed phase particle in a colloidal solution as it passes through it is known as. Colloidal घोल के में बिखरे हुए चरण कणों द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन को इसके माध्यम से गुजरने के रूप में जाना जाता है, जिसका सही उत्तर होना था हमारा टिंडल इफेक्ट। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। When we add salt into the vegetable during cooking process, vegetable release water. What mechanism is responsible for this? जब आप खाना बनाते हैं तो उस प्रक्रिया के आप सब्जियों में नमक डाल देते हैं और सब्जियां पानी छोड़ देती है, इसके लिए कौन सी प्रक्रिया, कौन सी क्रिया विधि जिम्मेदार है? जिसका सही उत्तर था हमारा एक्स ऑस्मोसिस। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। Exchange of genetic material takes place in, अनुवांशिक सामग्री का आदान प्रदान होता है, जिसका सही आंसर था हमारा यौन प्रजनन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। इसी के साथ हमारा part-4 खत्म होता है और part first, part second, part third, part-4 आप लोग देख सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। Okay friends, thank you.